तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज की वीडियो में मैं आपको कराने जा रहा हूँ क्लास टेंथ का साइंस का chapter number third metal and non metal. तो पिछले दो चैप्टर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, तो आज हम करेंगे इस थर्ड चैप्टर को स्टार्ट। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे हम फर्स्ट से इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ जैसा देख सकते हैं, इन क्लास नाइन्थ, क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि क्या various type of element, element के वेरियस टाइप के बारे में कि किस किस टाइप के एलिमेंट होते हैं। आगे है you have seen that element can be classified, और आपने वो उसमें एलिमेंट भी देखे होंगे जो अलग अलग क्लासीफाइड होते हैं अलग अलग कैटेगरी के साथ, एज मेटल, मेटल और नॉन मेटल। तो मेटल और नॉन मेटल ये दो टाइप की अलग अलग कैटेगरी हैं, कुछ मेटल होते हैं कुछ नॉन मेटल होते हैं। तो इस चैप्टर में वो आपको आगे समझ में आ जाएगा। आगे है on the basic of these properties, इनकी प्रॉपर्टीज़ के आधार पर कि मेटल की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, नॉन मेटल की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे हमारे पास में तीन पॉइंट दिए गए हैं, इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। इसमें जो फर्स्ट है हमारा उसमें कहा गया है think of some uses of metal and non metal in your daily life. तो डेली लाइफ में आप क्या क्या यूज़ करते हो उसका मतलब आप देख सकते हो कि आपकी लाइफ में जो पूरा आपका जो दिन होता है उसमें कौन कौन सी चीज़ें मेटल हैं, कौन कौन सी नॉन मेटल। तो इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, इसको आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। हमारे पास में यहाँ पे थ्री पॉइंट वन एक्टिविटी है, ये आपको थ्री पॉइंट वन एक्टिविटी दिख रही होगी, तो इसको हम यहाँ पे पढ़ते हैं। इसमें लिखा गया है फिजिकल प्रॉपर्टी। तो फिजिकल प्रॉपर्टी है ये मेटल की। तो फर्स्ट में हमारे पास में three point one point one जो आपको दिख रहा है, इसमें हमें मेटल की प्रॉपर्टीज़ पढ़नी है। तो चलिए मेटल की प्रॉपर्टीज़ हैं कुछ, उनको हम पढ़ लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड इसको देखते हैं यहाँ पे। तो ये हमारे पास में कुछ यहाँ पे एक पैराग्राफ है, इसमें हमें बताया गया है कि इसकी ये जो मेटल के जो प्रॉपर्टीज़ है उसको यहाँ पे स्टार्ट कर रहा है। तो आगे है लेट्स अस स्टडी. आगे हमारे पास में जो फॉलोइंग एक्टिविटीज़ है हमारी, जो नीचे आपको एक्टिविटी देख पा रहे होंगे, इनकी इनकी मदद से हम मेटल की जो फिजिकल प्रॉपर्टी है उसको जानने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे कुछ मेटल्स का नाम भी दिया गया है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए आपके सामने यहाँ कुछ मेटल के नाम भी है, तो इनको भी आप रीड कर सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको कुछ इनकी नॉलेज होनी चाहिए। वैसे हमारे पास जो आगे हमारे पास में एक साइंस का चैप्टर आएगा, उसमें पीरियोडिक क्लासिफिकेशन पूरी टेबल होगी, वो आपको याद करनी पड़ेगी, तो आप इसमें भी याद उसको कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे आयरन दिया गया है, कॉपर दिया गया है आपके सामने, और एल्यूमिनियम दिया गया है, मैग्नीशियम दिया गया है, सोडियम दिया गया है, तो ये आप सब कुछ देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे एक और नीचे पैराग्राफ दिख रहा होगा आपको, ये दो लाइन का यहाँ पे ये दिख रहा, तो इसको मैं आपको बता देता हूँ ये क्या है। तो इसमें कहा गया है metals is their pure state, तो उनका जो प्योर स्टेट होती है, प्योर जिस जो उसमें प्योर होते हैं बिल्कुल, उसमें कोई भी जो मिलावट है वो नहीं होती। तो है वो शाइनी सरफेस, तो जो भी मेटल प्योर होगा वो शाइनी सरफेस का होगा, वो शाइन करेगा। और this property is called metallic lustre, तो जो ये चमकने की जो उसकी प्रॉपर्टी होती है, जो प्योर मेटल होता है वो चमकता है, उसकी प्रॉपर्टी को हम कहते हैं मेटालिक लस्चर। तो आप इसको ध्यान रख सकते हैं, ये वर्ड आपके लिए इम्पोर्टेंट है। फिर मेटालिक लस्चर हो जाएगा। चलिए और आगे देखते हैं।
तो यहाँ पे एक और हमारे पास में छोटा सा पैराग्राफ पैराग्राफ दिया गया है, तो आप इसे भी पढ़ सकते हैं। चलिए इसको हम पढ़ते हैं यहाँ पे। तो चलिए इसको पढ़ते हैं। यहाँ पे कहा गया है you will find that metal are generally hard. तो मैंने आपको जो METAL AND NON METAL का जो एक पिछली एक वीडियो मैंने बना रखी है उसमें मैंने आपको इसका इंट्रोडक्शन दिया था, तो आप जाकर उसे भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं मेटल आर जनरली हार्ड। तो जो मेटल होते हैं जो उनकी प्रॉपर्टी होती है वो हार्डनेस की होती है, ये बहुत हार्ड होते हैं, उनका मेल्टिंग पॉइंट भी जो हाई होता है। लेकिन कुछ ऐसे मेटल भी हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है, तो वो आपको इस चैप्टर में आगे पता चल जाएंगी। तो आगे हमारे पास में the hardness vary metal to metal, ये मेटल टू मेटल वेरी करती है इसकी हार्डनेस। तो आपको समझना है, इसकी जो फर्स्ट प्रॉपर्टी आप लिख सकते हैं, और एक प्रॉपर्टी मैंने यहाँ पे आपको ऊपर बता दी इसकी क्या है, जो मेटालिक लस्टर की है, इसका शाइनी सरफेस की, तो आप इसे भी ध्यान रखना और ये जो प्रॉपर्टी है इसको भी ध्यान रखना। तो चलिए एक और हमारे पास में यहाँ पे पॉइंट दिया गया है, इसको भी हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। तो जो मैं एक्टिविटी छोड़ रहा हूँ आपके लिए, ये आप सोल्व कर सकते हैं, क्योंकि मैं पहले आपको यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ बता रहा हूँ। पिछले इंट्रोडक्शन की वीडियो में मैंने भी उसमें इंट्रोडक्शन आपको दे दिया था, तो इसमें बस मैं आपको इसकी प्रॉपर्टीज़ बताऊँगा और आगे का चैप्टर सोल्व करा दूँगा। तो चलिए यहाँ पे एक और पैराग्राफ है, इसको पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो दूसरा पैराग्राफ है इसको चलिए हम यहाँ पे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इसमें कहा गया है you will find that some metal, जो सम मेटल होते हैं मतलब कुछ ऐसे मेटल हैं जिनको हम थिन शीट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मतलब अगर उनको हम हीट करेंगे, हीट मतलब उसको हम मारेंगे किसी भी चीज़ से या थोड़े से अगर हम मारेंगे तो वो जो है वो एक शीट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जो यही प्रॉपर्टी है जो इसको मारने पर इसको शीट में कन्वर्ट कर रही है, यही यही प्रॉपर्टी इसको क्या कहते हैं, ये होती है मिलिएबिलिटी। तो मिलिएबिलिटी आपको ध्यान रखना है। तो मिलिएबिलिटी है जो मेटल की पिचकने की जो प्रॉपर्टी होती है जिसमें उसको शीट बनाया जाता है, उसको हम कहते हैं मिलिएबिलिटी। तो चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास में है did you know that, आप जानते हैं कि गोल्ड और सिल्वर, गोल्ड और सिल्वर दो ऐसे मेटल हैं जो सबसे ज़्यादा मिलिएबल हैं। मतलब इसका ये हुआ कि मिलिएबल होते हैं क्या, जिनको हम थिन शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं हैमर मार के कुछ भी करके। तो जो गोल्ड है और सिल्वर है ये दोनों एक ऐसे मेटल हैं, ये गोल्ड जैसे आप मान सकते हैं गोल्ड का ब्लॉक और ये सिल्वर का मान सकते हैं। आप इसको जितना हीट करें हीट करेंगे यहाँ पे, जितना आप इस पर मारेंगे किसी भी चीज़ से, तो उतना ये जो है थिन शीट में कन्वर्ट होता जाएगा। तो ये सबसे ज़्यादा जो पतली शीट में है ये दोनों कन्वर्ट हो सकते हैं। तो ये आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे ये एक एक्टिविटी है, तो इसको अभी मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए यहाँ पे एक और ये पैराग्राफ है, इसको भी हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं, इसको पैराग्राफ को। तो इसमें है हमारे पास ये कुछ नीचे आ गया, तो चलिए ऊपर चलते हैं वापस से। तो फ्रेंड्स जो ये पैराग्राफ है इसमें क्या है, जो मैंने आपको ये ऊपर पैराग्राफ बताया था, इसमें हमारे पास में हम इनको हीट कर करके क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं एक शीट के अंदर, जो कि पतली शीट बन जाएगी। गोल्ड और सिल्वर सबसे ज़्यादा मिलिएबल मेटल होते हैं। तो जो ये दूसरी प्रॉपर्टी आप देख पा रहे हैं ये होती है कि इसके हमारे, ये इसको हम कहते हैं डक्टिलिटी। तो मिलिएबिलिटी में हमने क्या किया था, मैं आपको एक बार एग्जांपल समझाता हूँ। ये जैसे मिलिएबिलिटी है और ये जैसे डक्टिलिटी है। तो मिलिएबिलिटी और डक्टिलिटी में क्या अंतर है, जैसे मिलिएबिलिटी में तो हमने कोई ब्लॉक लेके उसको हैमर किया तो उसको हमने शीट में कन्वर्ट कर दिया, मतलब जिसका ब्रिथ थी उसको हमने इस कम में चेंज कर दिया। और जो डक्टिलिटी होती है, तो डक्टिलिटी में हमारे पास क्या होता है, मान लीजिए हमारे पास में कोई भी मेटल है तो उस मेटल को हम इस साइड से भी खींचें और इस साइड से भी खींचें तो उसकी जितनी लेंथ बन जाएगी उसका एक पतला सा वायर बन जाएगा, तो उसको हम कहते हैं डक्टिलिटी। इसकी तो शीट बनती है और इसका वायर बनता है। तो आपको बस यही याद रखना है, मिलिएबिलिटी से शीट का और डक्टिलिटी से वायर का। तो इसमें यही कह रखा है कि मेटल कुछ ऐसी एबिलिटी होती हैं जो उनको क्या कर देती है, थिन वायर्स में कन्वर्ट कर देती है, उसको हम क्या कहते हैं, डक्टिलिटी कहते हैं। तो आगे हमारे पास में gold is the most ductile metal. जो गोल्ड है वो सबसे ज़्यादा डक्टाइल मेटल है। और जैसा कि आपने ऊपर देखा था कि गोल्ड है जो सबसे ज़्यादा मिलिएबल, मिलिएबिलिटी वाला मेटल भी है। तो गोल्ड दोनों प्रॉपर्टी में आ रहा है, तो गोल्ड आपको ऐसे याद हो जाएगा। तो जो गोल्ड है वो सबसे ज़्यादा डक्टाइल मेटल होता है, इसको आप सबसे ज़्यादा खींच के वायर के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आगे हमारे पास में you will be surprised, आप सरप्राइज हो जाएंगे क्या जान के, अगर आप क्या करेंगे, एक गोल्ड के जो ब्लॉक होता है, आप एक गोल्ड को, एक ग्राम गोल्ड को सिर्फ वन ग्राम आप यहाँ पे गोल्ड लेंगे अगर, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको टू किलोमीटर लेंथ तक उसकी वायर बना सकते हैं। मान लिया आपने ये वन ग्राम का गोल्ड ले लिया, तो आप क्या कर सकते हैं, इस एक ग्राम के गोल्ड से ही दो किलोमीटर की एक वायर बना सकते हैं। तो इसमें ये कहा गया है। तो चलिए और आगे देखते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स और आगे देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास में दूसरी एक और लाइन है, तो मैं इसको भी यहाँ पे नीचे देख लेते हैं। तो इसमें कहा गया है it is because of their malleability and ductility. तो मिलिएबिलिटी और डक्टिलिटी के आधार पे जो मेटल है वो अपने आप को डिफरेंट शेप में क्या करते रहते हैं, चेंज करते रहते हैं अकॉर्डिंग टू our need. अपनी नीड के हिसाब से अपन उससे जितना वायर बनाना चाहते हैं या कोई शीट बनाना चाहते हैं तो इस हिसाब से हम उनको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आगे इसमें क्या है,
तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारे पास में दूसरा दिया गया है, इसमें जो आप देख सकते हैं क्या कहा गया है, जो मेकिंग कुकिंग के जो हमारे पास बर्तन होते हैं तो उसका जो वेसल होता है ये होता है, उसका मतलब जिसको आप पकड़ते हैं उसको पकड़ने का एरिया। तो किस मेटल से बना होता है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं घरों पे कि जो हमारे पास मान लीजिए ये कोई पैन है और इसका जैसे ये पकड़ने का होता है तो पैन अगर गर्म हीट हो जाएगा, लेकिन ये जिसका पकड़ने का ये गर्म नहीं होगा। तो ये क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे एक ऐसा मेटल लगा होता है जो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट होता है, मतलब वो उसमें हीट जो है ट्रैवल नहीं कर पाता है। हीट ट्रैवल नहीं करेगी तो वो क्या होगा, गर्म भी नहीं होगा। तो उसी को हम इस नीचे ये एक्टिविटी दी गई है इससे समझ लेते हैं। तो इसमें क्या कहा गया है, आपको क्या करना है, एक स्टैंड लेना है इस टाइप से, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये स्टैंड यहाँ पे ले लिया गया। और स्टैंड में क्या करना है आपको, एक कोई भी मेटल का वायर, कोई भी मेटल की रोड आप यहाँ पे लगा सकते हैं। किसके लिए, देखने के लिए कि हाँ मेटल में जो है हीट पास होती है नहीं, वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट है या नहीं। तो इसके लिए आप यहाँ पे, यहाँ पे ये रोड लगा के लगानी है पहले आपको। तो कोई सी मेटल की आप लगा सकते हैं। फिर आपको क्या करना है, इसका थोड़ा इस साइड क्या करना है, एक बर्नर लगा देना है जो क्या करेगा, इसको हीट देगा। तो हीट हम सिर्फ इस साइड दे रहे हैं और ये हीट यहाँ पे अगर पहुँच जाती है इस एंड पॉइंट तक, इसका मतलब है जो हीट है वो मेटल में वेरी करती है, मेटल उसका गुड कंडक्टर हो जाएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको वैक्स लगाना है, एक वैक्स के अंदर यहाँ पे एक पिन लगानी है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे ये जो देख पा रहे हैं आप, ये है एक वैक्स। तो इस वैक्स में ये पिन लगाई गई है। अगर क्या बोलते हैं इसको, अगर इसमें मेटल में अगर हीट वेरी करेगी तो यहाँ से जब मैं इसको हीट दे रहे हैं यहाँ से, तो सिर्फ यहाँ से गर्म होगा ही थोड़ा पहले, तो फिर जैसे गर्म होता जाएगा उसके बाद में ये हीट यहाँ तक भी पहुँचेगी, यहाँ पे पहुँचेगी, फिर यहाँ पे पहुँच जाएगी, फिर जो ये वैक्स है ये वैक्स पिघल जाएगा। तो फिर हमें पता चल जाएगा कि हाँ मेटल है जो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है या नहीं। तो ये थी एक्टिविटी जिसमें आपको पता चल गया होगा। तो इसमें नीचे लिखा गया है फिगर 3.1 में metal are good conductor of heat, जो मेटल होते हैं वो हीट के गुड कंडक्टर होते हैं। तो चलिए और नीचे देखते हैं, यहाँ पे एक और पैराग्राफ है, चलिए इसको भी यहाँ पे पढ़ लेते हैं हम। चलिए फ्रेंड्स इस पैराग्राफ को भी देख लेते हैं एक बार हम। तो इसमें हमारे पास में क्या गया है, क्या कहा हुआ है कि जो आपने अब एक्टिविटी देखी है, मतलब जो हमने ये फिगर थ्री पॉइंट वन की जो ये वाली एक्टिविटी देखी थी, इसमें आपने क्या देखा, जो मेटल है वो गुड कंडक्टर ऑफ किसका होता है, हीट का गुड कंडक्टर होता है। आगे हमारे पास में एंड है हाई मेल्टिंग पॉइंट, जो उनका मेल्टिंग पॉइंट है वो भी हाई होता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है आखिर। तो मेल्टिंग पॉइंट होता है, मान लिया हमारे पास में यहाँ पे कोई भी सामान है, उसको हम यहाँ से हीट दे रहे हैं, तो हमें जब तक उसको हीट दें जब तक वो अपनी लिक्विड स्टेट में ना जाए, लिक्विड स्टेट में आ जाएगा तो उसका जो मेल्टिंग, जो अपनों ने उसको हीट दी थी उसको कैलकुलेट किया जाता है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देखेंगे कि जो ये बर्नर था, जब इस बर्नर से यहाँ पे हीट दी गई थी तभी इसकी जो हीट है यहाँ तक वेरी करके इस वैक्स को पिघला दिया था इसने। और अगर इसके लो मेल्टिंग पॉइंट होता तो ये जो मेटल की रोड थी यहीं से पिघल जाती। इसका मतलब ये है कि जो इसका मेल्टिंग पॉइंट है वो हाई होता है, ये इतनी आसानी से मेल्ट नहीं होते मेटल। तो मेटल बहुत हार्ड होते हैं, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में वो बता दिया था, तो उसको भी आप देख सकते हैं जिन्होंने नहीं देखा। तो आगे हमारे पास में है the best conductor of heat. Heat का जो बेस्ट कंडक्टर होता है वो होता है सिल्वर एंड कॉपर। तो सिल्वर और कॉपर हैं जिसमें सबसे ज़्यादा हीट के गुड कंडक्टर हैं। तो आगे हमारे पास में लीड एंड मरकरी, लीड और मरकरी जो है वो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट हैं, वो हीट के पुअर कंडक्टर हैं, उसमें से हीट पास नहीं होती। तो आगे हमारे पास में do metal also conduct electricity, जो मेटल होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी भी कंडक्ट करते हैं। जैसे इसमें हीट पास हो रही थी उस ऐसे इनमें इलेक्ट्रिसिटी भी पास होती है। चलिए नीचे देखते हैं, इसको आप ये जो 3.6 एक्टिविटी है इससे पता कर सकते हैं। आपको क्या करना है इसमें सिंपल मैं आपको बता देता हूँ, तो ये भी मैंने आपको समझा दी थी वैसे तो, चलिए वापस बता देता हूँ। इसमें क्या करना है, आपको एक बैटरी लेनी है, यहाँ पे जो आप ये बैटरी देख सकते हैं, इसमें का जो माइनस का टर्मिनल है और इसका जो प्लस का टर्मिनल है ये दोनों आ जाएंगे। तो आप क्या करना है, प्लस वाले को यहाँ एक बल्ब से कनेक्ट कर देना होगा और माइनस वाले को यहाँ पे लाके यहाँ पे क्लिप लगा देनी है आपको। जी आप ये क्लिप देख, देख पा रहे हैं यहाँ पे भी और इस वाले वायर पे भी है।
तो अगर इन दोनों को जोड़ेंगे अपन और ये यहाँ पे स्विच, और फिर इसमें ये माइनस का यहाँ पे पावर चली जाएगी। तो अब हमें क्या करना होगा, जो ये खाली स्पेस है इसको में अगर हम कोई ऐसी चीज़ लगाएंगे, कोई ऐसा मेटल लगाएंगे जिस जो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा। मान लीजिए हमने कोई भी यहाँ पे मेटल लगाया और अगर फिर वो लगाने के बाद अगर ये बल्ब ग्लो हो जाता है, इसका मतलब वो जो मेटल है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता तो मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ। अगर मान लीजिए बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता तो मान लीजिए हमने यहाँ पे एक मेटल लगा दिया, तो अगर उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती तो क्या होता है, ये जो बल्ब है वो ग्लो नहीं कर पाता, और इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है तो इसका मतलब है जो बल्ब है वो भी ग्लो कर जाएगा। तो ये एक एक्सपेरिमेंट है जिससे आप पता कर सकते हैं कि हाँ मेटल में से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है या नहीं होती। तो चलिए नीचे और देखते हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक और पैराग्राफ है, तो मैं इसको भी आपको एक बार बता देता हूँ। तो इसमें एक आ गया है, you have seen that the wire are current carry current. जो वायर होते हैं वो करंट को कैरी करते हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह तक करंट को पहुंचाते हैं। तो मतलब आप समझ पा रहे होंगे कि जो कर-, वायर होता है उसके अंदर जो वो पतले पतले वायर्स होते हैं वो भी किसी ऐसे मेटल से बने होते हैं जिसमें करंट फ्लो होता होगा, तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते होंगे। तो ये एक जनरल सी बात है, इसको भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो इसमें आगे कहा गया है इन योर हाउसेज, आप अपने घरों पे देखते होंगे क्या है पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो ये पॉलीविनाइल क्लोराइड क्या होता है, ये होता है पीवीसी। जो पीवीसी पाइप होते हैं जो आपके घरों में लगे हुए होते हैं, आपको पता होगा, उसकी फुल फॉर्म होती है। इसमें आगे है कि जो पीवीसी पाइप होते हैं और जो कुछ रबड़ का भी आप मेटल ले सकते हैं, इनको ही क्या किया जाता है, आपके जो सब्सटेंस मतलब जो आपके वायर होते हैं उनको एक जगह रखने के लिए आप पीवीसी पाइप का या किसी का यूज़ करते होंगे, क्योंकि ये जो पीवीसी पाइप और रबर वगैरह के जो एलिमेंट होते हैं वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती और वो अपने लिए सेफ रहते हैं, उसमें कभी करंट फ्लो नहीं होगा। तो आप जब भी देखते होंगे जो स्विच वगैरह होते हैं वो भी प्लास्टिक के बने होते हैं, और जो भी वायर ले जाने के लिए जो भी पीवीसी पाइप वगैरह बने होते हैं वो भी प्लास्टिक के ही बने होते हैं। तो प्लास्टिक का जो एक क्या हो गया, पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। चलिए नीचे देखते हैं यहाँ पे ये हमारे पास में 3.1.2 आ चुकी है। 3.1.1 तो हमने ऊपर कंप्लीट कर ली थी। अब इसमें हमारे पास में क्या है, हमने नॉन मेटल पढ़ना है। अब हम मेटल तो पढ़ चुके हैं, अब हम पढ़ेंगे नॉन मेटल के बारे में। तो नॉन मेटल का कुछ यहाँ पे नीचे दिया गया है, तो चलिए इसको पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं 3.1.2। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं नॉन मेटल। तो इसमें कहा गया है इन द प्रीवियस क्लास, जो प्रीवियस क्लास थी आपकी ninth class, you have learn that, उसमें आपने पढ़ा होगा क्या, are very few non metal. Non metal हैं वो बहुत कम है, किसके कंपेयर में, मेटल के कंपेयर में। तो ये ऐसे कहना चाह रहा है कि जो मेटल हैं वो उनकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा है किनसे, नॉन मेटल से। तो आप ये देख, देख सकते हैं। तो इसका मतलब है कि जो नॉन मेटल है वो कम है, और वैसे कम भी आप पीरियोडिक टेबल में देख सकते हैं, आपको आपके फोर्थ या फिफ्थ चैप्टर में वो मिल जाएगी। फिर हम आगे भी उसको पढ़ लेंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे आगे है some of the example of non metal are कार्बन जैसे और जैसे सल्फ़र हो गया, आयोडीन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया और ईटीसी। ये कुछ सब नॉन मेटल्स हैं जो इसमें एग्जाम्पल के तौर पे दे रखे हैं। आप इसको याद भी कर सकते हैं और वैसे आपको पूरे याद करने हैं जितना हो सकता है। आगे देखते हैं, the non metal are either solid और गैस। सॉलिड और गैस में भी पाए जाते हैं नॉन मेटल, बट जो ये ब्रोमीन होता है वो लिक्विड में पाया जाता है। तो जो आपको ये भी नोट करना है, जो ये भी इम्पोर्टेंट है, जो मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि जो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ब्रोमीन है, जो ये क्या है, एक लिक्विड स्टेट में पाया जाने वाला नॉन मेटल है। तो इसको भी आप इंपॉर्टेंट में नोट कर सकते हैं। चलिए मैं आपको और आगे देखते हैं और आगे तो इसमें है ये ब्रोमीन का हमारा हो चुका है, इसको इंपॉर्टेंट ये वन मार्क्स में पूछा जा सकता है। आगे है do non metal also have physical properties. तो जो नॉन मेटल्स होते हैं उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी होती है, तो जो प्रॉपर्टीज़ होती है मेटल की वो सिमिलर होती है किससे, मेटल से। तो आगे है let us find out, तो उसको फाइंड करते हैं हम कैसे होती है। तो यहाँ पे एक्टिविटी है थ्री पॉइंट सेवन, इसको आप कर सकते हैं, ये आपके लिए एक तरह से होमवर्क हो जाएगी, तो आप इसका सोल्व कर सकते हैं इसको अपने घर पे। तो यहाँ पे एक टेबल दी गई है थ्री पॉइंट वन की, तो इस टेबल में आपको क्या करना है, क्या करना होगा, जो मेटल है और नॉन मेटल है उनके बारे में यहाँ पे कुछ दिया गया है, तो उसको आप बता सकते हैं। तो element, symbol, type of surface, hardness इनकी और मिलिएबिलिटी, डक्टिलिटी, और मैंने ये आपको सब कुछ बता दिया। हीट के गुड कंडक्टर, इलेक्ट्रिसिटी गुड कंडक्टर तो मेटल में होता है या नहीं होता, हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। डक्टिलिटी मैंने आपको बता दी और मिलिएबिलिटी बता दी। हार्डनेस आपको पता ही होगा कि जिसका हार्डनेस होगा उसकी बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होगा। और टाइप ऑफ सरफेस, सरफेस जैसे मेटल का शाइनी होता है तो उसको अपन क्या कहेंगे, मेटालिक लस्चर। तो ये आपको सब ध्यान रखना है, छोटे छोटे पॉइंट जो कि मैं आपको पढ़ाता जा रहा हूँ। तो ये छोटे छोटे पॉइंट भी हैं, ये भी आपको खूब काम आ जाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जो मैंने ऊपर बताया था पैराग्राफ में, जो मेटल्स होते हैं उनकी जो शाइन करने की जो प्रॉपर्टी होती है, ये कोई मेटल है इसको जो शाइन करेगा तो इसको हम कहेंगे मेटालिक लस्चर। मेटालिक लस्चर इसको हम कहेंगे, इसका ही नाम हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है, छोटे छोटे पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए आगे यहाँ पे इस टेबल को आप सोल्व कर सकते हैं आप होमवर्क में एक तरह से इसको। तो चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया है, चलिए इसको भी देख लेते हैं। Most non metal product, sorry product नहीं प्रोड्यूस है। तो चलिए देखते हैं, most non metal produce acidic oxide while, ये जो वह ये है जो किस में डिकम्पोज नहीं हो सकती है, वाटर में डिकम्पोज नहीं हो सकती। तो जो ये आपको ये लाइन दिख रही है इसको भी आप क्या कर सकते हैं, अच्छे से नोट कर सकते हैं। चलिए आपको आगे ले चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं। तो ऑन the other hands, तो अदर हैंड में जैसे मोस्ट मेटल होते हैं given rise to basic oxide, you will be learn more about that More about these metal oxide in the next section. तो नेक्स्ट सेक्शन में इसको आपका बताया जा रहा है। तो चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन आंसर आ चुके हैं। तो जब जो मैंने आपका तक आपको पढ़ा दिया है उनसे रिलेटेड यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आंसर हैं। तो चलिए इनको देख लेते हैं एक बार हम। इसमें फर्स्ट है हमारे पास में, इसको देखते हैं हम, give an example of a metal which. तो उसमें आप ये मेटल का बताना है, इसमें चार पॉइंट दिए गए हैं। तो चारों पॉइंट का हम एक एक करके देखते हैं, डिस्कस करते हैं। Is a liquid at room temperature. Room temperature पे कौन सा मेटल है जो लिक्विड में हो जाता है? तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन की जो पिछली वीडियो थी उसमें बताया था एक मरकरी नाम का एक मेटल होता है। ये मरकरी क्या होता है, ये रूम टेम्परेचर में लिक्विड में हो जाता है। तो वैसे मेटल की प्रॉपर्टी होती है कि वो हार्ड होते हैं, पर जो ये मरकरी होता है, मरकरी क्या होता है, रूम टेम्परेचर में लिक्विड पे हो जाता है। तो आप समझ सकते हैं ये मेटल कैसा मेटल है। तो वो आप याद रखना ये मरकरी के बारे में, मरकरी रूम टेम्परेचर पे लिक्विड हो जाएगा। तो ये तो गई फर्स्ट क्वेश्चन की बात। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। अगला है can can be easily cut with a knife. तो ऐसा मेटल जिसको हम चाकू की मदद से भी का-, काट सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ कि मैं ऐसा मेटल भी होता है, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, जिसको हम क्या कर सकते हैं, आपके घर पर जो चाकू होता है उसकी मदद से भी उसको काट सकते हैं, इतना सॉफ्ट वो होता है। तो उस जो मेटल है वो मेटल उसका नाम का आपको मेरे को कमेंट में बताना है, तो फिर मैं आपकी कमेंट को चेक कर लूँगा। चलिए आगे देखते हैं। Is the best conductor of heat. Best conductor of heat हमें बतानी है। तो जैसा कि मैंने आपको एक एक्टिविटी थी ऊपर, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो फ्रेंड्स देख, देख सकते हैं ये वो एक्टिविटी है। तो जैसे मैंने आपको बताया थी ये मेटल है, मेटल हीट का गुड कंडक्टर होगा, तो ये इधर से पास होकर यहाँ तक चल जाएगा, जो वैक्स है इसको ये पिघला देगी। तो यही आपको ध्यान रखना है इसमें। चलिए आगे मैं आपको दिखाता हूँ। हम आ चुके हैं हमारे पेज पे। तो जो ये आपको कंडक्टर है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट, ये भी आप बता सकते हैं। तो आगे है is, is a poor conductor of heat. तो गुड कंडक्टर ऑफ हीट और पुअर कंडक्टर ऑफ हीट, ये दोनों क्वेश्चन इसमें आ चुके हैं। तो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट में जैसे प्लास्टिक से आ जाते हैं, तो प्लास्टिक भी ऐसे नहीं जैसे बैकलाइट प्लास्टिक एक प्लास्टिक का टाइप होता है। जब आपके घरों में जो स्विच वगैरह होते हैं, जो लाइट के बोर्ड होते हैं जिनमें आप अपनी लाइट्स वगैरह को ऑन करते हैं, ये भी होते हैं जो बैकलाइट प्लास्टिक से ही बनाए जाते हैं। तो इनमें क्या होता है, जो इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती, हीट ही पास नहीं होती है। अगर इसमें हीट करें, करेंगे अगर अपन, तो ये बहुत ज़्यादा इनका, इतना ज़्यादा भी नहीं, लेकिन इनका मेल्टिंग पॉइंट है वो भी हाई होता है। तो इनके मेल्टिंग पॉइंट हाई की वजह से इनको क्या किया जाता है, ये बोर्ड बनाने के लिए, स्विचेस बनाने के लिए काम में लिया जाता है, क्योंकि ये कई बार बहुत ज़्यादा हीट हो जाते हैं, तो उसकी वजह से मेल्ट ना हो जाए और पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए, क्योंकि अगर हम इनके फिर टच करेंगे तो हमें भी करंट झटका लग सकता है। तो आगे देखते हैं, explain the meaning of malleability, malleable का और डक्टिलिटी का हमें बताना है। तो मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा रखा है मिलिएबिलिटी क्या होती है, डक्टिलिटी क्या होती है। तो एक बार मैं आपको वापस बताता हूँ। मिलिएबिलिटी तो होती है, इस साइड में आपको मिलिएबिलिटी का बताऊंगा और इस साइड में आपको डक्टिलिटी का बताऊंगा। तो चलिए आप देखिए यहाँ पे मिलिएबल वो होते हैं जो क्या हों, जिनको हम कोई भी मान लीजिए मेटल है, उनको हम हैमर करेंगे यहाँ से, अपन कुछ भी उन पर प्रेशर मारेंगे, हिट करेंगे उनको बार बार यहाँ पे ऐसे ऐसे, तो क्या हो ये एक पतली शीट में कन्वर्ट हो जाए।
ये ऐसे एक पतले शीट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको हैमर करने पर जो ये इस साइड से भी और इस साइड से भी दबने के बाद क्या हो जाएगा, इस शीट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये तो जाएगी हमारे पास में मिलिएबिलिटी। और डक्टिलिटी क्या होता है, डक्टिलिटी में हमारे पास में होता है जैसे ऐसी यही कोई मेटल है, इसको मान लीजिए हमने इधर से प्रेशर से इधर खींच लिया और इधर से इधर खींच लिया, तो खींचने के बाद क्या होगा, जो इसका जो वायर एक बन जाएगा, जैसे आप देखेंगे ऐसा कुछ, तो जैसे आप इसको दोनों साइड से ऐसे प्रेशर लगाएंगे तो क्या होगा, ये जो एक वायर का फॉर्म में बदल जाएगा। तो इस फॉर्म को कहते हैं डक्टिलिटी और इसको कहते हैं मिलिएबिलिटी। तो आप ये दोनों देख सकते हैं, तो दोनों का आंसर हो गया सेकंड क्वेश्चन में। तो आपको भी मैंने दो बार समझा दिया तो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं और क्या है। तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हम 3.2 को। तो 3.1 को हम कंप्लीट कर चुके हैं, जो हमने अब तक पढ़ी वो 3.1 ही थी। तो चलिए अब हम स्टार्ट करेंगे 3.2 को। तो 3.2 में हमारे पास में केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल, तो मेटल के जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो इसमें we will learn about the chemical properties of metal. हमने मेटल की प्रॉपर्टीज़, केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो पढ़ी हैं तो कहाँ पढ़ी है वो अपने सेक्शन 3.2.1 थी जो हमारे पास ऊपर, और 3.2.4 था। इन दोनों में हमने जो प्रॉपर्टीज़ थी, this collect the sample of following metal. तो जैसे हमने एल्यूमिनियम, कॉपर, आयरन और लीड और मैग्नीशियम, जिंक एंड सॉलिड का आपको क्या करना है, इनको कलेक्ट करना होगा। तो आगे देखते हैं। तो इसमें हमारे पास में यहाँ पे एक एक्टिविटी है 3.9। तो इससे पहले हमारे पास में एक पैराग्राफ दिया गया, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। ये 3.2.1 है, तो ये पैराग्राफ है। तो चलिए इसमें देखते हैं, लिखा हुआ है what happen when metal and metal are burn in air. तो अगर मेटल को हम एयर में बर्न करेंगे तो क्या होगा, तो देखते हैं। तो you have see activity 3.8, जो 3.8 एक्टिविटी थी, तो 3.8 एक्टिविटी कहाँ पे थी हमारे पास, ये है 3.8 एक्टिविटी। तो इसमें क्या होगा, इसमें हमने मैग्नीशियम जो मैग्नीशियम था, तो मैग्नीशियम को हम एयर में बर्न करेंगे विद ए वाइट फ्लेम के साथ में। Do all metal react in the same manner, तो किस किस मैनर में जो मेटल है वो रिएक्ट करेगा। Let us check by performing the following activity. तो जो नीचे एक्टिविटी है इसमें भी हमें बताया जाएगा। तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं हम इस एक्टिविटी को। तो इसमें हमें कहा गया है फर्स्ट में hold any of the sample taken about with a pair of tongue and try burning over a flame. तो आपको एक बर्निंग करना है फ्लेम पे। तो आगे है, आगे है हमारे पास में repeat with the other metal sample. तो आपको अदर मेटल सैंपल से भी ऐसे ही करना है। तो आगे हमारे पास में collect the product if found. तो जो जलाने के बाद जो हमारे पास में जो मेटल आएगा तो उसको आपको क्या करना है, देखना है। Let the product and the metal surface cool down. तो वो कूल हो जाए, जब वो ठंडा हो जाएगा तब उसके बाद में। तो आगे है Which metal burn easily, कौन सा मेटल इजीली बर्न हुआ? तो वाइट वाट फ्लेम कलर, तो फ्लेम का जो कलर होता है वो भी कई बार चेंज हो जाता है। Did you observe when the metal burn, जब मेटल बर्न होता है, जैसे हम आयरन को बर्न करते हैं या सिल्वर को बर्न करते हैं, गोल्ड गोल्ड को बर्न करते हैं, तो क्या होता है हमारे पास में अलग अलग फ्लेम आती हैं। तो इसमें कौन सी फ्लेम आएगी? तो आगे हमारे पास में वाइट फ्लेम की कलर तो हम देख चुके हैं, तो आपको ये बताना है सब कुछ। तो आगे हमारे पास में ये नीचे ही एक रिएक्शन दी गई है, चलिए हम इसको देख लेते हैं। जो एक्टिविटी में की गई थी वो ये रिएक्शन होती है। तो almost all metal combine with oxygen to form metal oxide. तो मेटल ऑक्साइड फॉर्म करने के लिए ऑलमोस्ट सारे मेटल होते हैं जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं। तो ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेंगे तो कैसा हमारे पास में फॉर्म होगा, क्या मेटल फॉर्म होगा? तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं मेटल मेटल को जब हमने किसके साथ रिएक्ट कराया, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया, तो क्या बन गया हमारे पास में मेटल ऑक्साइड बन गया यहाँ पे। तो मेटल प्लस ऑक्सीजन को हम रिएक्ट कराएंगे तो मेटल ऑक्साइड यहाँ पे बन जाएगा हमारे पास में। तो ये एक्टिविटी भी आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे आप ये नीचे देख सकते हैं दूसरी एक्टिविटी को, तो इसमें क्या किया गया है, copper in heating in air, तो कॉपर को हीट किया गया है in the combustion combine of oxygen, तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में टू फॉर्म कॉपर टू, तो कॉपर के भी दो होते हैं, कॉपर वन और कॉपर टू, कॉपर टू, तो copper oxide a black oxide. तो इसमें क्या होगा हमारे पास में जो कॉपर है टू सी यू, तो उसको हम किसके साथ रिएक्ट करा रहे हैं, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करा रहे हैं। तो क्या होगा हमारे पास में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं टू सी यू ओ, जो ये कॉपर टू ऑक्साइड बन जाएगा हमारे पास में, तो सिर्फ कॉपर था और ये बन जाएगा कॉपर टू। तो आपको ध्यान रखना है कॉपर और कॉपर टू में डिफरेंस होता है, तो जो इनकी वैलेंसी होती है, जो वैलेंसी भी अलग अलग होती है इनकी, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे। तो आगे हमारे पास में एल्यूमिनियम को भी ऐसे ही रिएक्ट कराया गया है। तो एल्यूमिनियम को हमने क्या किया, एल्यूमिनियम को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया, तो क्या बन जाता है हमारे पास में एल्यूमिनियम ऑक्साइड। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड हमारे पास में बन चुका है ये। तो ये आपको समझ आ गया होगा। तो यहाँ पे आगे कहा गया है रिकॉल फ्रॉम चैप्टर टू। जो चैप्टर टू है उससे आप रिकॉल कीजिए, क्या शायद चैप्टर टू में हमने सब कुछ पढ़ा था इसके बारे में। तो आगे है, चलिए इसको यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे एक रिएक्शन दी गई है, तो इसमें है ए एल टू और ओ थ्री। तो A L two O three plus में हमने क्या C H C six C six H C L, तो हमने सिक्स एच सी एल और A L two O three को रिएक्ट कराया, तब जब हमारे पास बना two A L C L three plus में सी एच टू ओ। तो ये हमारे पास में इसमें फोम होगा, तो ये हमारे पास में फॉर्म हो जाएगा। इसमें जैसे आप देख सकते हैं ये नीचे एक बार वापस रिएक्शन के कराई गई है A L two O three की किसके साथ, two N A O H के साथ। तो हमारे पास में क्या बना, सोडियम एल्यूमिनियम एल्यूमिनेट है सॉरी ये, तो सोडियम ये बन चुका है हमारे पास में एल्यूमिनेट। तो ये हमारे पास क्या होगा, two N A A L O two plus H two O, तो हमारे पास में ये फॉर्म हो चुका है। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ये रिएक्शन होती है, ये भी आपके एग्जाम में आ सकती है, आपको बैलेंसिंग भी आ सकती है, जो कि मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बता दी थी कि आपको बैलेंस कैसे करना है। अगर आपको नहीं आती है तो आप वापस जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो आप।
याद रखना है हर रिएक्शन में। तो ये हमारे पास में एन ए टू ओ, तो एन ए टू ओ प्लस हमने एच टू ओ कराया, एच टू हमारे पास में लिक्विड, एच टू ओ वाटर है क्योंकि, तो जब हम वाटर के साथ इसमें रिएक्ट कराएंगे, जब डिजोल्व होगा वाटर में ये, तो क्या होगा, two N A O H aqueous जो हमारे पास में ये फॉर्म होगा। और ऐसे ही दूसरा है हमारे पास में के टू ओ, जो हम के टू ओ को किससे, एच टू ओ से वाटर से रिएक्ट कराएंगे तो हमारे पास में बन जाएगा टू के ओ एच एक्वस। तो आपको ये समझ में आ चुका होगा। चलिए और देखते हैं नीचे। तो फ्रेंड्स हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं, तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। और आगे जो चैप्टर बचा हुआ है हमारे पास में, अभी हमने सिक्स पेज इसके जो टोटल कंप्लीट कर लिए हैं, तो ट्वेंटी में पेज इसके टोटल हैं, तो हम इनको भी अगले पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे और सेकंड पार्ट हमारा लास्ट पार्ट होगा। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।